हेलो एवरीवन वेल्कम टू वाइफाइ स्टूडियो सिवेंगी लर्नी समीधान के भाग में आज हम लोग पढ़ेंगे समीधान के अनुसुचियां इससे पहले समीधान के स्रोथ कि सभा और जितने भी समीधान से अनको कवर किया गया है इसले वीडियो जरू जरु दखें समीधान के अनुसुचियां कौन कौन सी इनुसुचियां हैं और इनके इंपॉर्टेंट माफ को कवर किया जाये गए जो भी चैनल नहीं को सब्सक्राइब करें वीडियो को करते हैं जो भारती समिधान की अनसुचिया है यह इसमें भारती संग के घटक राजियों और संग्सासित्षित्रों का उलेख किया गया है जो भारत की समिधान की अनसुचियों में प्रथम अनसुचिया है वह भारती संग के जितने भी राज हैं और संगसासित छेत्र हैं उनके बारे में उलेख करता हैं जो सम्विधान के उन अत्रवे संस्वधन के द्वारा दिल्ली कुराश्टी राजधानी छेत्र का दर्जा भी दिया गया है इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो दूसरी निसुची है इसमें भारती सभापती उस्ट्यम न्याले और उस न्यालेओं के न्यादीसों और भारती के नियंतर महालेखा परिच्छक आधि को प्राप्त होने वाले बेतन भत्ते और पेंशन आधिका उलेख किया गया है प्रथम अनसुची में भारती संग के गटक राज्यों संग साचिक छित्रों का उलेख किया गया है दूसरी अंसुची में भारती राज्यवास्ता ये इंके लिघृतन भत्ते और पेंशन में अधिका उलेख किया गया है जो तीसरी अन्सुची है इसमें विभीन पदाधिकारियों जैसे मंत्री उच और उस्ते म्याले के नई आधीसों द्वारा पद गौहन के समें ली जाने वाली सपत काउलेक है। नेक्स्ट है जो चोती अनसुची है इसमें विभीन, राजियों और संगी छेत्रों की रासवा में प्रतिनिदित का वियूरण दिया गया है इसमें रासवा में जितने भी प्रतिनिदित करते हैं उनका वियूरण चोती अनसुची में बारती समिदान के चोती अनसुची में नेक्स्ट पांचवी अनसुची में अनसुची छेत्रों और अनसुची जन जाती के प्रसासन और नियंतरन के बारे में उलेख है जो छटी अनसुची है, छटी अनसुची में इसमें असम मेगाल है, त्रिपूरा और मिजोरम राजियों के जंजाती छेत्रों के प्रसासन के बारे में प्रावदान है नेक्श्ट है सातिवी अनसुची, सातिवी अनसुची में केंदर व्राजियों के बेश सक्ति के बटवारे के बारे में दिया गया है, तिथा इसी अनसुची में सरकार द्वारा सुल्क व्योंकर लगाने का अधिकार का उल्लेक किouch लिए गया इसके अंतरगत तीन सुचि षद्राइब के साभ पार्फ सब्सक्रा gonna go totको क Самीधान के लागू होते की सेयले हुए– कि विस्थे अक्षा राज सुची में जितने विविसे दिये जाते हैं उसकोपर राजसरकार नार की एचे राष्ट हिस्सें समंदित होने पर केट सरकार की नर norm समेधान के लागू होने की समय इसमें 70 विशे थे अब बर्तमाल में 1 सर्विशे हैं नेक्ट है समवणती सुच्छी समवणती सुची के अंतरगे जितने विशे आते हैं उसके किंद्र और राज दोनों सरकारे कानून बना सकती हैं प्रंतु, कानून के विशे में समान होने पर किन सरकार दोरा बना इगया कानून इमाने होता है। मुल रूप से आटमीं सुची में चोडा हैं, चोडा भासा एती। 1967 में 21 संसुधन में सिंधी को तथा 1992 के संसुधन में 18 संसुधन में कुंकड़ी बासा, मड़ी पूरी और नेपाली को तथा 2003 में 92 संसुधन में मैथली संथाली डोंगरी था बोडो को आटवी अनसुची में सामिल किया गे जो नवी अनसुची है इस अनसुची में पर्थम संसुधन अधिनियम 1901 के द्वारा जोड़ी गए थी इसके अंतरगत राज सरकार द्वारा संपत्ति अधिग्राण की विदियों कावलेक किया गया जो नवी अनसुची है नवी अनसुची में समलित विश्यों को नियाले में चुनोती नहीं दे सकती है बर्तमान में नवी अनसुची में 284 अधिनियम है अब तक मानिता थी कि समिदान की नवी अनिसुची में समलित कानूनों की नियाइक समिच्छा नहीं किया सकती है लेकिन 11 जनुरी दुरह साथ के समिदान पीट के एक नेड़े के दोरह करस्थापित किया गया कि नवी अनुसुची में समलिक किसी भी कानून को इस अधार पच्छुनोती दिया सकती है कि वह मौली का धिकारों का उल्लगन करता है त्था कुछतम न्याले किस कानून की समिछा कर सकता है जो दस्वी अनुसुची है यह समिधान के 92 संसुधान इसमें संस्थान के दौरा जोड़ी गई है इसमें पंचायती राज संस्थाओं के कारे करने के लिए 39 बिसे पदान किये गई है जो बरावी अनसुची है यह अनसुची समिधान के 74 में समिधान संसोधार 1993 के द्वारा जोड़ी गई है इसमें सारी छिप्त के अस्थानी स्वसासन संस्थानों को कार्य करने के लिए 18 भी से प्रदान किये गए तो यह था 12 अनसुची इन 12 अनसुची में भारती समिधान के अनसुची में कुल 12 अनसुची है अब आईए important जितने भी multiple choice question है उसको करते है तो पहला जो question है बरतमान में भारती समिधान में कुल कितनी अनसुची है तो बरतमान में 12 अनसुची है समिदान सभा की प्रारूर्व समिती द्वारा प्रस्तुत प्रारूर्व समिदान में कितनी अनुसुचिया थी तो उस समय आठ थी बारती समिदान द्वारा अंतिम रूप से पारिज समिदान की कुल कितनी अनुसुचिया थी नेफिर निस्त किस्जिन है समीदान की किस अनुशुची में परतेक राजियों तथा संग राज छित्रों के लिए राज सावं में अस्थानों का अवंटन की सुची है तोग दें हैं आज विद्धान का तक देशमां चबक्तीन आनुश भम ककल दें के राज सभा में अस्थानों के आवंटर्ण की सुच्छी सामेले सु खौश्याब्लिक से भारत के सम्धान के किसरों का सबनہ नूश्य का सम्बन सुसासरी जिला प्रिश्दूँ से है तो ये छटी ये राजवांविकित है भारत सम्धान के नूश्य ये अनूश्य की किस अधिनियम को समिदान की किस अनुसुची का संबन की से पारति समिदान की आठवी अनसुची का संबंद है बासाओं के सर्थ नेश्ट है किस अधिनियम को समिदान के किस अनसुची में समलित करने पर उसकी बैदेता को किसी न्याले में चुनौती नहीं दिय सकती है तो ये नवी अनसुची किस राज के आरच्छन विदायक को नवी अनसुची में समलित किया गया है नेश्ट क्यूश्चन है हाली में आनप्रदेश से अलग होकर एक नए राजिते लंगाना के गठन हुआ इसमें बारति समिदान की किस सुची में परिवर्तन होता है तो ये अनसुची एक में जो संग और राज सेत्रों के बारें बताता है अनसुची एक में परिवर्तन होता है दल बदल के अधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोगित्य समंदी ब्योरण समिदान के किस अनसुची में दिया गया है तो ये दिया गया है दस्वी अनुसुची में नेश्ट किश्चन है भारती समिधान की दस्वी अनुसुची किस से सम्मन दित है तो जो भारती समिधान की दस्वी अनुसुची है वो दल बदल कानुन से सम्मन दित है नेक्स क्यूशन है समिधान की छठी अनसुची इन में से किस राज में लागू नहीं होती है तो जो भारत की छठी अनसुची है वो असम में गालत त्रिपुरा में लागू होता है लेकि मड़ीपुर में लागू नहीं होता है नेश्ट क्विश्चन इसको मिलान करना है जो चतुर अनसुची है वो राज सबा समन्दित है जो छटी अनसुची है वो जंग जाती चेक से समन्दित है जो आठवी अनसुची है वो भासा समन्दित है और जो नवी अनसुची है वो भूमी सिदार से समन्दित है नश्ट इसको भी settlers करना है ठो जो अटमी अंसुंची है वह राश्टी बासा से समली से नियौं से बाहर, जो दसमी अंसुची यह दल बदल बिरोध कानемся करता हूं जो इग्रावी अनसुची है वो पंचायत राजवेश्था का प्रवधान समंदित हैं नेक्स है प्रसासनिक उबंद दिया गया है और अनसुचिया दिया गया है तो जो असम में गाले त्रिपूरा और मिजारम के जन जाती छेत्रे हैं हुपक्या रइलवां कि अखीलबाह्रती सवाएं वह साथवी अनसुच समंदित च्छेत्र जम घिसरी fier नियंतर्वी अनसुची त constitu Whoo अ निस्ट तफ्ट्ट्स को भिस से मिलित करना है जो आठवी अनसुची आठवी अनसुची वह से समंडित है जो दूसरी予ंसुची है सपत तथा प्रति basketball के प्रारूप से समंदित है जो चोती अनुसुची है राज सबा में अस्थानों के आवंटन से समंदीत है और जो दस्मी अनुसुची है दल बदल के अधार पर नीरहरता के बारे में उबबन से समंदीत है निस्टक्शन भारती समयदान की अगरावी Betsy किस समंदित हैं तो भारती समयदान की जो इकरावी अद्शुची है उपंच्याटी रास्थ समंदित निक्श्टक्शन है निविखित में आप से कउन सा एक कथन भारत के समयदान की चौथी צोन सुची का सहीben करता है तो भारती इसमें कौन सकता है जो भारत समिजान के चवती अनसुची का सही बड़न करता है यह है इसमें राज सभा के अस्थानों के अवंटन समंदीक उपुबंद अंतर विष्ट है निश्ट है इसको भी मिलान करना है प्रसासने को बन दिया गया है और समन्नीत अनुशिया दी गई है